हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं क्लास टेंथ की मैथ से एक्सरसाइज 14.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट लेकर के आया हूं। तो इस वीडियो में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा, आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं यहाँ पे। तो क्वेश्चन में हमसे बोला गया the following frequencies distribution gives the monthly consumption of electricity of 68 consumers of a locality. Find the median, mean and mode of the data and compare them. देखो इस क्वेश्चन में हमें एक तो median फाइंड करना है, mean फाइंड करना है और mode फाइंड करना है, फिर उनको कंपेयर करना है कि कौन सा ज्यादा है और कौन सा कम है, ठीक है, which one is less and which one is more. तो डाटा क्या दिया है हमारे पास, monthly consumption in units. Generally जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी का मीटर होता है उसकी रीडिंग यूनिट्स में काउंट होती है, तो वो ये वाला यूनिट है 65 to 85, 85 to 105, 105 to 125, 125 to 145, 145 to 165, 165 to 185, 185 to 205। तो ये हमारा क्लास इंटरवल है, ठीक है। नंबर ऑफ कंज्यूमर्स 4, 5, 13, 20, 14, 8, 4। तो ये हमारा फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। क्या है, जहां भी नंबर दिखता है नंबर ऑफ, वो हमारा फ्रीक्वेंसी होता है। तो ये हमारा क्वेश्चन है, आपकी एनसीईआरटी से लिया गया है, तो आपकी बुक में होगा, लिखने की कोई भी जरूरत नहीं है। मैं इसे मिटा देता हूं, फिर आपसे मिलता हूं। तो हमने यहाँ पर जो है टेबल बना लिया है, अब इसको हम फिल करेंगे। देखो हमने क्लास इंटरवल राइट कर लिया है जो हमें दिया गया था, और फ्रीक्वेंसी राइट कर लिया है। अब इसका जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है सीएफ फाइंड करना। सीएफ मीन्स क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। तो देखो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो होता है वो फ्रीक्वेंसी से फाइंड करेंगे। सबसे पहले ये जो फर्स्ट फ्रीक्वेंसी होती है इसको आप एज इट इज राइट कर लीजिए। अब 4 को सेकंड वाले में ऐड करो तो 4 प्लस 5 9, और फिर इसको अगले वाले में ऐड करो तो 9 प्लस 13 कितना हो जाएगा 22, 22 प्लस 20 42, 42 प्लस 14 ये हो जाएगा हमारा 56, 56 प्लस 8 64 और प्लस 4 ये हो जाएगा हमारा 68। तो ये हो गया हमारा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। अब देखो सबसे पहले हमें नंबर ऑफ कंज्यूमर्स दिया हुआ है capital N is equal to 68, question में ही दिया हुआ है, और नहीं दिया हुआ तो हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी वाला ये क्या आ जाएगा हमारा समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी आ जाएगा। तो अब हम फाइंड करेंगे एन बाई टू, 68 बाई 2, तो डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 2 3 जा 6, 2 4 जा 8, 34 आ जाएगा। क्या आ गया एन बाई टू 34 आ गया। अब एन बाई टू की हेल्प से ये जो 34 आया इसकी हेल्प से हम median क्लास को डिसाइड करते हैं। कैसे, देखो ये जो 34 है ये कहाँ पे लाई करेगा सबसे पहले ये देखते हैं। तो ये 22 और 42 के बीच में लाई करेगा। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को चेक करते हैं तो 22 और 42 के बीच में लाई करेगा। आप ध्यान से देखना, इसमें से 22 छोटा है 42 बड़ा है, तो median के केस में जनरली बड़ा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को चूज करते हैं। तो यहाँ पर 42 को चूज करेंगे, यह बन जाएगा हमारा क्या, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का median क्लास। ये बन गया हमारा median क्लास।
अब एक बार हमें median क्लास मिल गया तो ये वाला क्लास इंटरवल हमारा होगा median क्लास, तो यहाँ पे राइट कर लेंगे median क्लास कितना हो जाएगा 125 टू 145। ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, median क्लास हो गया। अब हमारा अगला स्टेप होता है क्लास साइज फाइंड करना। तो देखो क्लास साइज जो होता है वो एच होता है, इसका फार्मूला होता है upper class limit minus lower class limit. तो अगर हम ध्यान से देखें तो अपर क्लास लिमिट कितना है 145 और लोअर क्लास लिमिट कितना है 125। तो सब्ट्रैक्शन करने के बाद कितना आ जाएगा, 20 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 20। तो हम देखो इतना तो छोटा सब्ट्रैक्शन होता है तो आराम से कर सकते हैं, 145 माइनस 125 एच इज इक्वल टू 20। तो आराम से इसको सब्ट्रैक्ट करके राइट कर लेंगे, बड़ा दिखाने की जरूरत नहीं है। अब देखो यहाँ पर अगला टर्न होता है हमारा एल फाइंड करना। एल होता है हमारा लोअर क्लास लिमिट, तो ये हो गया हमारा लोअर क्लास लिमिट 125। फिर अगला टर्न होता है हमारा फ्रीक्वेंसी फाइंड करना, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फाइंड करना। जो हमारा median क्लास है उसमें जो फ्रीक्वेंसी है वो हो जाएगा हमारा एफ, और जो हमारा median क्लास है उसका प्रीसीडिंग क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हो जाएगा हमारा सी एफ। तो यहाँ से एफ आ गया हमारा 20 और सी एफ आ गया हमारा 22। अब फार्मूला यूज करेंगे, वैल्यू को पुट करके सॉल्व करेंगे बाय यूजिंग फार्मूला। तो देखो जो हमारा median का फार्मूला होता है, median is equal to L plus N by two minus C F upon F into H. L है हमारा लोअर क्लास लिमिट जो कि हमें दिया है 125, एन बाई टू है हमने फाइंड किया है 34 और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है 22, फ्रीक्वेंसी है 20, क्लास साइज हमने फाइंड किया 20, तो 125। अब देखो इसको 34 माइनस 22 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो रिजल्ट मिलेगा 12 और यहाँ पर आ जाएगा 20। 20 से 20 कैंसिल हो जाएगा, 12 को 125 में ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा देखो 5 प्लस 2 7, 2 प्लस 1 3 और 1, तो कितना आ जाएगा median, median आ जाएगा हमारे पास 137 यूनिट। क्वेश्चन में मैं बोला था कि आंसर आपको यूनिट्स में देना है, तो इसका आंसर median का कितना आ जाएगा 137 यूनिट्स। ठीक है, तो ये हमारा median हो गया। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। mean फाइंड करना है तो यहाँ पर मैंने टेबल बना रखा है। अब सबसे पहले हम फिल करेंगे क्लास मार्क। तो देखो क्लास मार्क जो होता है उसको एक्स आई से डिनोट करते हैं। इसका फार्मूला होता है upper class limit plus lower class limit by 2। ठीक है, तो अभी हम पहले क्लास के लिए फाइंड करेंगे, यानी कि x1 के लिए फाइंड करेंगे। तो हमारे पास अपर क्लास लिमिट है 85 और लोअर क्लास लिमिट है 65 बाई टू। तो 5 5 10 हो जाएगा, वन कैरी, एट सिक्स फोर्टीन वन फिफ्टीन बाई टू, तो टू सेवन जा फोर्टीन, टू फाइव जा टेन। तो जो पहला क्लास मार्क है वो फिल किया जाएगा 75, कितना 75। इसके बाद में हम x2 फाइंड कर लेंगे, तो x2 हो जाएगा हमारे पास 105 प्लस 85 बाई टू, ऐड करेंगे तो 5 5 10, 8 1 9 और 1 हो जाएगा अपान टू। तो इसको डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा टू नाइन जाए एटीन, टू फाइव जा टेन, तो 95 हो जाएगा। कितना 95। अब देखो सारे क्लास का ऐसे एक एक करके हम फाइंड नहीं करेंगे क्लास मार्क, हम क्या करेंगे, दो का कर लिया हमने। अब देखेंगे कि ये जो x1 वाला क्लास मार्क है और x2 वाला क्लास मार्क है, इन दोनों में डिफरेंस कितना है। मतलब 95 माइनस 75 कर लीजिए तो 5 माइनस 5 0, 9 माइनस 7 2, यानी कि डिफरेंस 20 का आ रहा है। तो अब आप क्या कीजिए, यहाँ पर 20 20 20 ऐड करते चले जाइए, आपका क्लास मार्क बनता चला जाएगा। तो यहाँ पर देखो 20 ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 115, 135, 155, 175, 195। बन गया आराम से, ज्यादा समय नहीं लगेगा हमारा। तो अब देखिए, अब हमें फिल करना है product of F I into X I, यानी कि फ्रीक्वेंसी और जो क्लास मार्क है उसका मल्टीप्लीकेशन कितना होगा। तो देखो सबसे पहले 4 से मल्टीप्लाई कराएंगे, 4 5 जा 20, 2 कैरी, 4 7 जा 28, 2 30, 300 आ गया। 5 से मल्टीप्लाई कराएंगे तो 5 5 जा 25, तो 5 9 जा 45 प्लस 2 47, तो 475 हो गया। अब 13 से मल्टीप्लाई कराएंगे तो 13 5 जा 65, 6 कैरी, 13 1 जा 13 प्लस 6 19, 1 कैरी, 13 1 जा 13 1 14। 20 से मल्टीप्लाई कराएंगे तो देखो पहले तो हम 0 लगा देंगे, फिर 2 5 जा 10 1 कैरी, 2 3 जा 6 1 7, 2 1 जा 2। 14 से मल्टीप्लाई कराएंगे तो 14 5 जा 70, 7 कैरी, 14 5 जा 70 प्लस 7 77, 7 कैरी, 14 1 जा 14 7 21। 8 से मल्टीप्लाई कराएंगे तो 8 5 जा 40, 4 कैरी, 8 7 जा 56, 4 60, 6 कैरी, 8 1 जा 8 6 14, ठीक है। 4 से कराएंगे तो 4 5 जा 20, 2 कैरी, 4 9 जा 36 प्लस 2 38, 3 कैरी, 4 1 जा 4 3 7, ठीक है। तो ये हो गया हमारा product of F I into X I. तो अब देखो हमने F I into X I find कर लिया है। अब इनको क्या करेंगे, अब इनका सम फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले देखो 0 plus 5, 5 plus 5 10 plus 0 10 plus 0 10, ये मतलब 10 आ जाएगा। तो 0 1 कैरी, 0 प्लस 7, 7 प्लस 9 16, 16, 4 20, 23, 23 31 32, 3 कैरी, Three plus four seven, seven four eleven, eleven seven eighteen, nineteen, twenty three and thirty three, one plus two three plus five six three nine. तो कितना आ गया देखो, तो ये आ गया हमारा summation of F I into X I nine thousand three hundred twenty nine three two zero. अब हम फाइंड करेंगे समेशन ऑफ एफ आई, क्या फाइंड करेंगे, समेशन ऑफ एफ आई। तो four plus five nine and nine plus thirteen twenty two plus twenty forty two plus fourteen fifty six plus eight sixty four plus four sixty eight. तो हमारा देखो समेशन ऑफ एफ आई कितना आ गया, सिक्सटी एट आ गया। Summation of F I into X I कितना आ गया, नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी। अब देखो mean का फार्मूला होता है हमारे पास, mean is equal to summation of F I into X I upon summation of F I. ये हमारा क्या होता है, mean का फार्मूला होता है और mean को हम एक्स बार से डिनोट करते हैं। तो देखो X bar is equal to summation of F I into X I कितना आ गया, ये हमारे पास आ गया नाइन थ्री टू जीरो और समेशन ऑफ एफ आई कितना आ गया, वो आ गया सिक्सटी एट। ठीक है, अब क्या करेंगे, इसको टू से डिवाइड कर देंगे। तो देखो टू फोर जा एट, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व जीरो, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट। अभी भी ये टू से डिवाइड हो सकता है, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, टू जीरो जीरो और ये आ जाएगा सेवनटीन, है ना। अब ये आगे तो देखो सेवनटीन प्राइम नंबर है, डिवाइड होगा नहीं, तो फिर इसे हमें डिवीजन मेथड से डिवाइड करना होगा, two three three zero seventeen. तो अभी कितनी बार जाएगा, अभी ये वन टाइम से जाएगा सेवनटीन, रिमेनिंग कितना thirteen minus seven become six, और ये क्रॉस हो जाएगा, इधर थ्री राइट कर लेंगे। अब सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट होता है तो फोर जा जाएगा नहीं, सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, रिमेनिंग, um, टू और वन ट्वेल्व हो गया। फिर नेक्स्ट टाइम में ये वाला जीरो राइट कर लेंगे, तो अभी सेवनटीन सेवन जा वन हंड्रेड नाइनटीन, ठीक। तो यहाँ पर रिमेन होगा वन, डेसिमल लगाएंगे और जीरो बढ़ा लेंगे, टेन में जाएगा नहीं तो एक जीरो और बढ़ा लेंगे, तो यहाँ पर एक जीरो और हो जाएगा। सेवनटीन फाइव जा होगा एट्टी फाइव और सेवनटीन सिक्स जा one hundred two, one hundred two लेना ही जा सकते, तो फिर सेवनटीन फाइव जा ले जाएंगे तो सेवनटीन फाइव जा एट्टी फाइव, ठीक है। तो इसके आगे डिवीजन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम ऑलरेडी दो डिजिट तक पहुंच चुके हैं। तो हमारा आंसर कितना बन जाएगा, X bar is equal to ये बन जाएगा one three seven point zero five. तो ये हो गया हमारा mean और ये आंसर यूनिट्स में होगा, किसमें होगा, यूनिट्स में। तो ये हमारा mean आ गया। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। इसका हमें फाइंड करना है mode. तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखो ये हमारा है क्लास इंटरवल और ये हमारा है फ्रीक्वेंसी। तो mode फाइंड करने के लिए जो पहला स्टेप होता है वो ये होता है कि किस क्लास की जो फ्रीक्वेंसी है वो सबसे ज्यादा है। तो अगर आप देखोगे इनमें तो ये ट्वेंटी जो है ये सबसे ज्यादा है, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है ट्वेंटी। तो ये वाला जो क्लास इंटरवल हो जाएगा ये हमारा हो जाएगा मॉडल क्लास। क्या हो जाएगा, मॉडल क्लास।
ठीक है, क्या हो जाएगा, मॉडल क्लास हो जाएगा। अब एक बार अगर हमें मॉडल क्लास पता चल गया तो यहाँ पर लेट मॉडल क्लास इज, तो मॉडल क्लास हो जाएगा 1 2 5 2 1 4 5, यानी कि 125 टू 145। अब सबसे पहले देखो मॉडल क्लास अगर हमें पता चल गया तो हमारा लोअर क्लास लिमिट है, ये हमारा अपर क्लास लिमिट है। तो यहाँ से हमें एल की वैल्यू पता चल गई, एल होता है लोअर क्लास लिमिट, तो यहाँ पर कितना है 125, ठीक। अब हमें फाइंड करना होता है एच, तो एच होता है हमारा क्लास साइज, इसका फार्मूला होता है upper class limit minus lower class limit. तो यहाँ पर जब वैल्यू रखेंगे तो अपर क्लास लिमिट है 145 और लोअर क्लास लिमिट है 125। तो यहाँ से हमें देखो क्लास साइज क्या मिल जाएगा, वो मिल जाएगा 20, ठीक है। और फिलहाल आपको इतना बड़ा नहीं करना है, आप सीधे यहाँ पे राइट कर लीजिए 20, क्या राइट कर लीजिए 20, ठीक है। अब देखो अब बात आती है हमारी F one, F naught, F two की। तो सबसे पहले हमने जो मॉडल क्लास माना है उसकी जो फ्रीक्वेंसी होगी वो होगी एफ वन, और एफ नॉट जो होती है, अब देखो जो एफ नॉट होता है वो हमारा मॉडल क्लास का प्रीसीडिंग फ्रीक्वेंसी होता है, और जो एफ टू होता है हमारा वो होता है frequency of succeeding class of modal class. तो ये हमारा मॉडल क्लास है, ये हमारा प्रीसीडिंग क्लास है और ये हमारा सक्सीडिंग क्लास है F naught, F one, F two, ठीक है। तो F naught, F one, F two को डिसाइड करने के लिए सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि भाई मॉडल क्लास कौन सा है और उसकी फ्रीक्वेंसी कौन सी है। तो ये हमारा हो गया मॉडल क्लास की फ्रीक्वेंसी, इसके ऊपर वाला हो जाएगा एफ नॉट और इसके नीचे वाला हो जाएगा एफ टू, ठीक है। तो अब यहाँ से हम राइट कर लेंगे F naught is equal to 13, F one is equal to 20 और F two is equal to 14। अब एक बार हमें मिल गया L, H, F naught, F one, F two, तो हम यहाँ पर mode का फार्मूला लगा देंगे। तो चलिए लगाते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा mode का फार्मूला, क्या होता है L plus, uh, F one minus F naught upon two F one minus F naught और minus F two into H. तो ये हो जाएगा हमारा mode का फार्मूला। mode का फार्मूला क्या होता है, mode is equal to L plus F one minus F naught upon two F one minus F naught minus F two is into H. L plus F one minus F naught upon two F one minus F naught minus F two into H. अब सारे की वैल्यू पता है, सब्सटीट्यूट कर देंगे। एल की वैल्यू पता है 125 और एफ वन है हमारे पास 20, एफ नॉट है हमारे पास 13 और ये हो जाएगा two into twenty minus, uh, thirteen minus fourteen, ठीक है, इंटू ट्वेंटी। अब देखो इनको आगे सॉल्व करेंगे One two five plus twenty minus thirteen करेंगे सेवन आ जाएगा, और ये ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी, माइनस माइनस रहेगा तो साइन माइनस का ही रहेगा, दोनों टर्म ऐड होंगे तो fourteen plus thirteen twenty seven हो जाएगा इंटू ट्वेंटी। ये ट्वेंटी जो होगा वो सेवन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये बनेगा one two five plus one forty अपन देखो फोर्टी माइनस ट्वेंटी सेवन करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास सेवनटीन, कितना आ जाएगा? देखो फोर्टी माइनस ट्वेंटी सेवन करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा थर्टीन। अब इनको हम अलग से डिवीजन कर लेते हैं, ये आ जाएगा one four zero divide by thirteen. सबसे पहले वन टाइम्स ले जाएंगे तो थर्टीन माइनस करेंगे वन आ जाएगा, ये जीरो राइट कर लेंगे। अब देखो ये छोटा नंबर है तो जीरो टाइम्स ले जाएंगे और फिर जीरो जीरो राइट कर लेंगे और माइनस करने के बाद में फिर वापस टेन आ जाएगा। और अभी भी ये छोटा है, आगे कोई डिजिट है नहीं तो डेसिमल लगा देंगे और यहाँ पे जीरो बढ़ा लेंगे तो ये हो जाएगा हंड्रेड। अब देखो ये जो थर्टीन है ना, इसका टेबल हम सेवन टाइम्स पढ़ सकते हैं, तो थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन, रिमेनिंग हो जाएगा नाइन, अगेन डेसिमल लगा हुआ जीरो लगा देंगे नाइन्टी हो जाएगा, थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट। अब देखो डेसिमल के बाद दो डिजिट के आगे आप सॉल्व मत करो, तो ये कितना आ गया टेन पॉइंट सेवन सिक्स आ गया। तो यहाँ पे राइट कर लेंगे one twenty five plus ten point seven six, ठीक है। तो अभी इनको ऐड करेंगे तो देखो पॉइंट इधर है नहीं तो जीरो जीरो होगा, तो ये आ जाएगा seventy six, five plus zero five, two plus one three और ये वन। तो यहाँ पर आपका mode कितना आ गया, देखो यहाँ पर आपका mode आ गया one thirty five point seven six, कितना आ गया one thirty five point seven six. अब इसका आंसर आपको यूनिट्स में करना है, तो फाइनली हमारा mode कितना आ गया one thirty five point seven six units, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा mean mode median. अब इनको कंपेयर करना है, तो पहले मैं तीनों के आंसर राइट कर देता हूँ, फिर कंपेयर करके दिखाता हूँ आपको। अब देखो अगर हम यहाँ पर median, mean और mode की वैल्यू देखें तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। जो median है वो वन थर्टी सेवन है, mean है one thirty seven point zero five, mode है one thirty five point seven six. तो बस एक का बहुत ज़्यादा अंतर दिख रहा है आपको mode में, बाकी तीनों लगभग सेम सेम हैं। तो कंपैरिजन में क्या लिखेंगे कि ये जो तीनों सेंट्रल टेंडेंसीज हैं ये क्या हैं, इनका मेजर्स अप्रॉक्सीमेटली सेम है। So the three major central tendency are approximately सेम, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।